Very good morning to all of you, my dear students of class 9th. In the last slide, we discussed about the birth of Weimar Republic. And in this slide, we will read about the peace treaty at Versailles. This is also known as in history Versailles की संधि। इसे हम वर्साय की संधि के नाम से भी जानते हैं और यही वो संधि थी जो एक आग की तरह एडोल्फ हिटलर के मन में हमेशा से जलती रही थी और जिसने सेकेंड वर्ल्ड वार को जन्म दिया। तो इस तरह हम इस स्लाइड में ये देखने का प्रयास करेंगे कि एक्चुअली ये पीस ट्रीटी थी क्या, जिसे शर्मनाक संधि के नाम से जाना जाता है। और ये शर्मनाक संधि ही सेकेंड वर्ल्ड वार, ऐसा तो माना भी जाता है कि सेकेंड वर्ल्ड वार के बीज Treaty of Versailles में ही छुपे हुए थे। वर्साइल की संधि ही जन्मदाता है सेकेंड वर्ल्ड वार की। तो ऐसा क्या था इसमें, इसको हम लोग देखेंगे। The Weimar Republic was not received well by its own people largely because of the terms it was forced to accept after Germany's defeat at the end of the First World War. यानी वेमर रिपब्लिक बना तो था, लेकिन उसने उस तरह का लोगों से समर्थन हासिल नहीं किया, क्योंकि लोगों के मन में कहीं ना कहीं ये बात मैंने बताया था पहले भी कि लोगों को ऐसा ही लगता था कि वेमर रिपब्लिक एक असफल संस्था है, जिसके कारण हमें सेकेंड, फर्स्ट वर्ल्ड वार में हार का सामना करना पड़ा है। तो लोगों का समर्थन उसको हासिल नहीं था। The peace treaty at Versailles with the Allies was a harsh and humiliating peace. यानी ये एक ऐसी संधि थी, वर्साय नामक जगह पे जो समझौता हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वार में जर्मनी के हार के बाद, यह एक शर्मनाक संधि थी और एक तरह से इतनी कठिन और कठोर संधि थी जो पूरी तरह से जर्मनी को नष्ट करने का प्लान कर लिया गया था अलाइज के द्वारा, जिनकी जीत हुई थी इसमें। अब जैसे Germany lost its overseas colonies, जो भी इसके ओवरसीज कॉलोनी थी जहाँ पर इसकी अपनी संख्या रहती थी, वो क्या हो गई, समाप्त हो गई, अपने इसे छीन लिया गया एक तरह से। और टेंथ ऑफ इट्स पॉपुलेशन, जो इसके पॉपुलेशन के टेंथ पार्ट के क्या था, बराबर था। तो एक बहुत बड़ी जनसंख्या इससे क्या कर ली गई, अलग कर ली गई जर्मनी से इस पीस ऑफ ट्रीटी के द्वारा। Thirteen percent of its territories, यानी तेरह परसेंट इसके जो अदर टेरिटरीज थे, जो क्षेत्र थे, वो इससे छीन लिए गए। Seventy five percent of iron and twenty percent of its coal to France, Poland, Denmark and Lithuania. यानी आप समझो ना कि सेवेंटी फाइव परसेंट इसके आयरन और ट्वेंटी परसेंट जो आपको कोल माइनिंग थे, वो सभी क्षेत्र इससे क्या कर लिए गए, छीन लिए गए। यानी एक तरह से बिल्कुल ही इकोनॉमिक रूप से जर्मनी को पंगु बनाने का प्रयास किया गया at the treaty of Versailles.
The Allied powers demilitarise Germany to weaken its power. आगे चल के जर्मनी फिर से अपना सर ना उठा सके तो इसलिए इसको, इसकी सेना को भी क्या कर लिया गया, आ, मतलब हटा दिया गया और इसको डीमिलिटराइज्ड कंट्री कर दिया गया ताकि आगे चल के ये फिर कोई दुस्साहस न कर सके। यानी एक बदले की भावना से वर्साइल की ट्रीटी की गई ताकि जर्मनी को पूरी तरह से समाप्त किया जा सके। और यही वो शर्मनाक संधि थी जो एडोल्फ हिटलर के मन में हमेशा से एक ज्वाला के रूप में जलती रही और इससे बदला लेने के लिए ही शायद वो तानाशाह बन बैठा था। इतना ही नहीं छात्रों, the peace of treaty at Versailles जो था उसमें जो भी वार गिल्ट था, मतलब जो भी नुकसान हुआ था उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जर्मनी को ही ठहराया गया और जो भी डैमेजेज हुए थे उसकी भरपाई जर्मनी से की गई। Germany was forced to compensation amounting to six billion, एक बहुत बड़ी राशि सिक्स बिलियन का जो एक, अ, खर्च था जो अलाइज ने नुकसान की भरपाई के लिए जर्मनी से वसूला था। आप सोच सकते हो जर्मनी को किस तरह की शर्मनाक संधि झेलना पड़ा था। The Allied arms also occupied the resource rich Rhineland for much of nineteen twenties. यानी इसका जो रिसोर्स मतलब जितने भी इसके मिनरल्स रिच जो एरिया था रेनलैंड, उसको भी इन लोगों ने, अलाइड आर्मीज ने उस पर अपना कब्जा कर लिया। समझ रहे हैं ना? So many Germans held the new Weimar Republic responsible for not only the defeat in the war but the disgrace at Versailles. यानी बहुत सारे जर्मन्स का ऐसा मानना था कि वेमर रिपब्लिक ही इस हार के लिए जिम्मेदार है और न बस हार के लिए जिम्मेदार है बल्कि जो वर्साइल में जो शर्मनाक संधि हुई है उसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल ये Weimar Republic form of government ही है और इसको हटाना ज़रूरी है। और इस चीज़ को कूट कूट के लोगों के मन में भर दिया किसने, एडोल्फ हिटलर ने। As I have already told you about the Adolf Hitler who was the, uh, dictator of Germany, and due to him only whole world fall into Second World War. And you should know the birth of the Second World War was hidden in the peace treaty at Versailles. यही उसका जन्मदाता था स्टूडेंट। तो पीस ऑफ ट्रीटी जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जर्मनी पर थोपा गया वर्साई की संधि, उस वर्साई की थ-, संधि में ऐसे कौन-कौन से पॉइंट्स थे, उन सभी पॉइंट्स को मैंने इन दो स्लाइड्स में आपको कवर किया है। आपको अच्छे से जान लेना चाहिए कि सेकेंड वर्ल्ड वार का जन्म ये वर्साई की संधि के कारण ही हुआ था, जो जर्मनी के ऊपर थोपा गया था, डीमिलिटराइज्ड किया गया था, सिक्स बिलियन का उसके ऊपर, अ, मतलब एक तरह से, अ, दंड के रूप में थोप दिया गया था ताकि उससे वसूला जा सके। उसके जितने भी मिनरल रिसोर्सेज थे उसको छीन लिया गया था।
इस तरह से जर्मनी को बिल्कुल पंगु बना दिया गया था। So I hope you have understood this very well. Read and watch the video again and again so that each and every point could be clear. Thank you very much students.